वाइजैग, राजकोट और अब रांची। भारत में आकर तहसनहस हो गया इंग्लैंड का बैजबॉल। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो में अंत तक बने रहिए। भारत ने इंग्लैंड के खिलाफ रांची टेस्ट मैच में पाँच विकेट से जीत हासिल की। इस जीत के साथ ही भारतीय टीम ने टेस्ट सीरीज में तीन से एक की बढ़त ले ली है। सीरीज जीत के साथ ही भारतीय टीम ने इंग्लैंड की बैजबॉल शैली को भी नाकाम साबित कर दिया। पिछले दो साल से इंग्लैंड की जीत का मंत्र साबित हुई इस शैली की अब आलोचना शुरू हो चुकी है। इंग्लैंड के बैजबॉल की हवा निकली। ब्रैंडन मैकुलम के कोच और बेन स्टोक्स के कप्तान बनने के बाद से हर हालात में आक्रामक खेल की इंग्लैंड की रणनीति को बैजबॉल कहा जाता है। भारत ने इसका मुंहतोड़ जवाब दिया है और इसकी सूत्रधार भारत की युवा ब्रिगेड रही। इंग्लैंड ने हैदराबाद टेस्ट में भले ही टॉम हार्टले के दम पर भारत को पराजित किया, लेकिन उसके बाद उसके बैजबॉल गेम की हवा निकल गई। उदाहरण के लिए रांची टेस्ट में इंग्लैंड की दूसरी पारी को ले सकते हैं। उस इनिंग्स में इंग्लैंड ने तिरपन दशमलव पाँच ओवर में 145 रन बनाए और उसका रन रेट दो दशमलव छह नौ रन प्रति ओवर रहा। कहने का मतलब है कि इंग्लैंड को भी आखिरकार अंदाजा हो गया कि भारत में उसका बैजबॉल गेम चलने वाला नहीं है। अब भारत ऐसी पहली टीम बन गई है जिसने बैजबॉल एरा में इंग्लैंड के खिलाफ कोई टेस्ट सीरीज जीती। टेस्ट सीरीज से पहले भारत को कुछ बड़े झटके लगे थे। विराट कोहली निजी कारणों और मोहम्मद शमी इंजरी के चलते टेस्ट सीरीज से बाहर हो गए थे। फिर केएल राहुल भी बीच सीरीज में इंजर्ड हो गए। हालाँकि इन झटकों से भारतीय टीम का मनोबल नहीं टूटा। रोहित शर्मा की अगुवाई में युवा खिलाड़ियों ने मिले मौकों को खूब भुनाया। सरफराज खान, विकेटकीपर ध्रुव जुरेल और तेज गेंदबाज आकाशदीप ने डेब्यू सीरीज में अपनी छाप छोड़ी। सरफराज ने राजकोट में अपने डेब्यू पर दो अर्धशतकीय पारियाँ। वहीं जुरेल डेब्यू मैच में छियालीस रन बनाने के बाद रांची में गदर मचा दिया।